अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तो, मैं हूं इरफान खान, एक बार फिर से आप तमाम का इस्तकबाल करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो के जरिए जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, मैं दो टॉपिक आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आज की एक जो है पुणे महानगर पालिका की जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की उर्दू मीडियम की जो वैकेंसीज आई है छः महीने के लिए, उसके बारे में जिक्र करूंगा, उसके बारे में डिटेल्स बताऊंगा। और दूसरा जो मेन टॉपिक है मेरा, जो मेरा ये वीडियो मेरे सब्सक्राइबर जितने मीडियम्स के उसमें से उर्दू और मराठी के अलावा दूसरे मीडियम के भी बहुत से हैं। उर्दू और मराठी के लिए सोर्सेज बहुत अवेलेबल है और हम जनरली आमतौर पर उन्हीं की जानकारी देते हैं। आज एक मेरे दिमाग में आया कि हम हिंदी और English medium वालों के लिए और दूसरे मीडियम वालों के लिए भी थोड़ी बेसिक जानकारी दे दे, ताकि वो कंफ्यूजन जो है उनके दिमाग में, जो वो aspirants है उनके दिमाग में जो सवालात है वो दूर हो जाए। तो दूसरे टॉपिक को मेरा इंग्लिश और Hindi medium के स्टूडेंट्स जरा गौर से सुनिए, मैं आपको जो है पूरा सिस्टमेटिकली बताने की कोशिश करूंगा। जो दिमाग में आपके सवाल है कि वैकेंसीज आती है या नहीं, हमारा क्या होता है, अक्सरियत में लोग सिर्फ बोलते हैं कि उर्दू और मराठी के ही बारे में बोलते हैं, उसकी भी जो वजह मैं आपको बताऊंगा। पहला टॉपिक है अपना पुणे महानगर पालिका के अंदर जो है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज उनतीस जुलाई को एक एडवर्टाइजमेंट आई है उर्दू मीडियम के चौपन वैकेंसीज के लिए, माध्यमिक के यानी कि छह से आठ की वैकेंसीज के लिए और नौ से दस की वैकेंसीज के लिए जो, जो जगह भरी जाएंगी वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर मैं आपको सामने बताने की कोशिश करूंगा। और इसकी डिटेल्स ऐसी है, इसकी वजाहत ऐसी है कि उर्दू मीडियम के ये चौपन जगह है जो कि टोटल कास्ट वाइज है। अब ये कास्ट वाइज में अलग अलग कास्ट के, जैसा कि जो तुम्हारी कास्ट होंगी उस पर जो है जितनी होंगी वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो क्राइटेरिया होता है ये छह महीने का ये बॉन्ड पर होता है, छह महीने के लिए ये ज्वाइनिंग दी जाती है, बीस हजार रुपए जैसा जो है मानधन दिया जाता है, कोई भी भत्ता और कोई भी चीज जो है इसमें अलाउ नहीं होती है। जहां छुट्टियों का ड्यूरेशन होता है वहां की पेमेंट आपको इसमें नहीं होती है, जैसा कि आप इससे बखूबी वाकिफ है। मुंबई महानगर पालिका भी ऐसे भरती है, ठीक है। तो पुणे महानगर पालिका में इसमें जो है, जो आज जो उनतीस जुलाई को डेट, आज के डेट में जो भी एडवर्टाइजमेंट आएंगी तो ये इसको आपको बाय हैंड वहां पर जो है सबमिट करना होता है। आपके जो भी जेरोक्स होते हैं, इसमें सबसे मेन जो होता है वो D Ed, B Ed, B A, जो भी अपना जि-, आपका जितना भी क्वालिफिकेशन होता है वो जेरोक्स का बंच आपको जमा करना होता है। इसके बाद में जो है आपको बाय हैंड जो है आपका ऑनलाइन कोई भी अर्ज एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, पोस्ट से कोई भी जो है अर्ज लिया नहीं जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है और याद आती है, तो जब आपको ओरिजिनल साथ में ले जाना होता है वो ओरिजिनल आपका चेक करते हैं। इसके अलावा जो है ये बीस हजार रुपए के मानधन पर है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और अगर कोई टीईटी और सीटीईटी है, टीईटी या सीटीईटी दोनों में से कोई एक है तो उसको पहला प्राधान्य दिया जाएगा, प्रेफर किया जाएगा, ऐसा साफ साफ उसमें लिखा है। यहाँ पर जो है जो Tait aspirants मेरा जो वीडियो देख रहे हैं जिन्होंने 2023 की दे दिया है और वो शिक्षक भर्ती 2023 के इंतजार में गवर्नमेंट जॉब के, अगर वो मुझसे सवाल करते होंगे तो उनके लिए ऐसा कहना है मेरा कि अगर वो यहाँ ज्वाइन करते हैं तो वो ये यो भी करार पद्धत है, हम कभी भी उसको छोड़कर जा सकते हैं, या फिर वहां पर छह महीने का ड्यूरेशन होगा तो छह महीने आप कर सकते हैं। ये डिपेंड्स आप पे करता है। आपके सवाल पूछने के पहले ही मैं ये जवाब बता दे रहा हूँ कि आपको ये डिपेंड्स करता है कि आप वहां ज्वाइन करते हैं नहीं। बीस हजार रुपए एक मोटी अमाउंट है और जो पुणे और पुणे के आसपास के वो इजी गोइंग में इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जिन्होंने Tait नहीं दिया, जो फिलहाल में फ्रेश में एकदम D Ed B Ed हो गए हुए होंगे, और अगर वो डीएड, टीईटी और सीटीईटी होल्डर्स कम मिलते हैं तो उसके बाद में जो है डीएड के और बीएड के परसेंटेज के बेस पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएंगी। सबसे पहला प्रेफरेंस होगा डीएड और टीईटी और सीटीईटी वालों को डीएड बीएड में से ये भर्ती के लिए। इसके बाद में जो TET नहीं दिए इस बारी का और पुणे के आसपास के है, पुणे प्रॉपर के हैं, तो उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बीस हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से छह महीने के एक सवा एक लाख रुपए हमारे पास आ सकते हैं और एक हमारे को तजुर्बा भी आ सकता है। इसलिए जिन्होंने TET नहीं दिया उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और ये हमेशा से रिग्रेट करते हैं जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के टीचर्स हर मीडियम के। अब जो पवित्र पोर्टल की भर्ती होंगी, ये जो वैकेंसीज रहेंगी, इसमें से कुछ वैकेंसीज जो वहां अपलोड होंगी तीस चालीस उर्दू मीडियम की, वो वहां भर दी जाएंगी। जैसे ही पवित्र पोर्टल के टीचर परमानेंट वहां आ जाएंगे, वैसे कॉन्ट्रैक्ट वालों को निकाल दिया जाता है। वो आपके वहां पर जब आप साइन मारते हैं वहीं पर लिखा होता है। ये किसी भी किस्म की एक, एक सबसे बड़ा गैरसमझ जो है हमारे दिमाग में, जो सबसे बड़ा जो हमारे को लोगों के जरिए सुनी हुई जो बात है कि हवा में तीर बहुत से लोग मार देते थे और आप, आप उसको सच समझते हैं कि परमानेंट कर देते, फिर यहाँ जाता है, हम कोर्ट में जाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। वहां पर जब आप साइन मारते हैं तो उनकी पूरी कंडीशन आपको मंजूर है और वो कंडीशन में एक कंडीशन ये भी होती है कि आपको जो है आप किसी भी प्रकार का कोर्ट में मैटर या ले जा नहीं सकते इसको परमानेंट करने के लिए, इसलिए फुल टेम्पररी जॉब होती है ये। और जो पिछले पंद्रह बीस सालों से जो टेम्पररी कर रहा है ये उनका मुद्दा होता है। जैसा कि बहुत से डिपार्टमेंट में बहुत से लोग टेम्पररी जॉब पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल से कर रहे होते हैं, अब वो रिटायर्ड की उनकी उम्र आ चुकी है पचास साल बावन साल की, तो उनको परमानेंट कर दिया है गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने। बहुत कम ऐसे किस्से होते हैं, पंद्रह बीस साल तुम एक साल दो साल और पांच साल करेंगे और एकदम दावा कर देंगे, ऐसा नहीं होता। जो पंद्रह पंद्रह बीस बीस सालों से बारह बारह पंद्रह पंद्रह सालों से कर रहे हैं उनके लिए ये जो है जो बहुत कम rarest of the rare case है ऐसे महाराष्ट्र में, ना कि पंजाब में ऐसा हुआ है, परमानेंट किया है पंद्रह बीस साल पच्चीस साल वालों को, एकदम लास्ट एज में वो आते हैं और यू भी वो क्लास फोर और क्लास थ्री पर ही लेते हैं। ये मुद्दा हो गया क्लियर, आपको ऐसे अप्लाई करना है और अगले कुछ जो है सात आठ दिन टाइम है उसके लिए, तो वहां तक आपको अप्लाई करना है। जो भी अगस्त की दस बारह तारीख है वहां तक आपको बाय हैंड ही देना है। वो जो पूरे जो डॉक्यूमेंट्स है आपके दसवीं से लेके तो आपके सीटीईटी टीईटी तक जितने भी आपका जितना एजुकेशन है सबके सब, जितना ज्यादा एजुकेशन है वहां उतना जो है आपका आपको बेनिफिट मिल सकता है। लेकिन शर्त यह है कि आपके पास टीईटी और सीटीईटी हो। दूसरा मुद्दा है English medium और Hindi medium वालों के लिए मेरा ये खास वीडियो है। आपके दिमाग में सवाल अक्सर आते हैं कि हर कोई बोलता है कि उर्दू मीडियम और मराठी मीडियम के ही बारे में बोलता है, तो ये बात दिमाग से निकाल दो, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ग्यारह मीडियम चलाती है और ग्यारह के ग्यारह मीडियम की वैकेंसीज निकालती है। ये गवर्नमेंट है, यहाँ सबको बराबर इंसाफ मिलता है। सिर्फ मसला यह है कि आप लोगों की स्कूलें दूसरों के मुकाबले में कम होती है, जैसे कि प्योर English medium की और Hindi medium की सबसे टॉप में होती है मराठी मीडियम, सबसे ज्यादा वैकेंसीज इनकी आती है। दूसरे नंबर पर है उर्दू मीडियम, महाराष्ट्र में सेकंड नंबर का मीडियम ही है, और थर्ड नंबर पर आता है जो हमारा English medium या Hindi medium जिसको बोलेंगे, अब दोनों के भी नियर अबाउट वैसी होते हैं। तो गवर्नमेंट की वैकेंसीज आती है, गवर्नमेंट के रोस्टर के हिसाब से वैकेंसीज आती है, लेकिन हर जिले में आपकी स्कूलें नहीं है, सीधी सी बात है। Hindi medium की तो बहुत सी है महाराष्ट्र के अंदर, लेकिन अगर मैं English medium की बात करूं तो ज्यादातर महानगर पालिका में प्योर English medium चलता है। अगर आपका पूरा एजुकेशन, आपका पूरा एजुकेशन पहली से लेकर तो डीएड तक, पहली से लेकर तो बीएड तक English medium में हुआ होगा तो आपको मुंबई पब्लिक स्कूल जो कि गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के जरिए चलती है, पूरी की पूरी English medium जिसको हम बोलेंगे, वहां पर आपको चांस मिलता है। अगर आप सेमी इंग्लिश पर जाते हैं तो आप अगर बारहवीं तक मराठी मीडियम भी रहे तो सेमी इंग्लिश पर, जैसा कि मुंबई महानगर पालिका के स्कूलों में आपको ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये मराठी मीडियम वालों की बात हुई, मैं बात कर रहा हूं Hindi medium वालों की। Hindi medium वालों के लिए भी वही शर्त है, पहली से लेकर तो बारहवीं तक का आपका एजुकेशन Hindi medium में, प्योर Hindi medium में होना जरूरी है। डीएड आपका Hindi medium में होना जरूरी है, कंपलसरी है। अब इसके बाद में मैं बात कर रहा हूं वैकेंसीज की। जैसा दूसरे मीडियम की आती है वैसी ही हिंदी और English medium की रोस्टर के हिसाब से, जगह के हिसाब से जितनी खाली है उतनी जाहिरात आती है, एडवर्टाइजमेंट आती है। बंगाली मीडियम की भी यही हालत है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि कितनी आएंगी तो वैकेंसीज ये आप लोगों के, आप लोगों के हिसाब से आती है। जैसा कि English medium की जो खाली होंगी, जितनी बिंदु नामवली क्लियर होंगी गवर्नमेंट के पास उतनी ही। जगह कहाँ कहाँ होती है, जगह होती है स्पेशली आपकी नगर पालिका में और महानगर पालिकाओं में, जिला परिषद में बहुत कम होती है। जैसा कि अगर मैं कुछ शहरों में मैंने देखा है जिला परिषद की पूरी की पूरी Hindi medium, pure Hindi medium की स्कूलें हैं, तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन नियर अबाउट नगर पालिका और महानगर पालिका में English medium और Hindi medium होता है। मैं मुंबई की बात करूं तो मुंबई, उसके बाद में हमारा, अ, जो पुणे है, इसके बाद में बड़ी बड़ी महानगर पालिकाएं जैसी है, हो सकता है अमरावती, अकोला, विदर्भा के इलाकों में या बहुत से दूसरी जगह, नागपुर जैसे इलाके में, नागपुर में भी Hindi medium गवर्नमेंट की स्कूल है, Hindi medium इंग्लिश, अ, स्कूलें है, English medium, ए, English medium की गवर्नमेंट की स्कूलें है। तो ये चीजें है, यानी दिमाग पर प्रेशर लाकर कोई फायदा नहीं है। आपको सेम प्रोसीजर के जरिए वहां जाना, आप नए हैं इस चीज में, आपने कभी भर्ती दी नहीं है, इसलिए आपको आपके दिमाग में शक आता है, लेकिन इस शक को क्लियर कर दो। रही बात कंपटीशन की, तो कंपटीशन मराठी मीडियम के मुकाबले में बाकी तमाम मीडियम में कम ही होता है। अगर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं तो आपके जो वैकेंसीज आते हैं, तो आपके English medium की बात करूंगा तो वैकेंसीज अच्छी खासी होती है और कंपटीशन उतना खास नहीं होता है। लेकिन 2017 के भर्ती के बाद में एक हर मीडियम वाले को एक नई बेदारी अवेयरनेस हुआ है उनके अंदर, और वो जो है टीईटी और सीटीईटी पास करने की रेस में लग चुके हैं। और बहुत से कैंडिडेट ने उर्दू, मराठी और Hindi medium और बाकी मीडियम वालों ने सीटीईटी जो है पास की है। इसलिए कंपटीशन जो लेवल रहेगा 2017 के मुकाबले में या 2010 के सीईटी की बात करूं मैं, प्योर English medium वाले जो मेरा वीडियो देख रहे थे बहुत कम से कम मार्क पर 200 में से लगे थे, उर्दू मीडियम वाले कम से कम मार्क पर लगे थे, लेकिन मराठी मीडियम की जो लिस्ट गई थी वो नियर अबाउट 140 प्लस गई थी, 130 प्लस गई थी। ये बात जहन में रखो, सबसे डेंजरस कंपटीशन होता है मराठी मीडियम में। और 2017 में भी कंपटीशन बहुत डाउन था English medium वालों का। शर्त यह होती है कि पूरा की पूरा उसका एजुकेशन English medium में चाहिए, इसलिए वह कंडीशन। लेकिन इस बारे में कंपटीशन थोड़ा बढ़ा हुआ रहेगा Hindi medium में भी और English medium में। लेकिन अगर आपके पास मार्क्स है अच्छे खासे, यानी कि 100 है, 100 प्लस है, या मैं बोलूं कि 90 प्लस भी है, तो एक आप उम्मीद लगा सकते हैं प्राइमरी लेवल पर। रही बात नाइन टू ट्वेल्थ की, तो आपकी वैकेंसीज नाइन टू ट्वेल्थ की बहुत कम आती है और ना के बराबर आती है, जैसे उर्दू मीडियम का हाल है। आपकी तकरीबन वैकेंसीज पहली से आठवीं की आती है और गवर्नमेंट की स्कूलें पहली से आठवीं की ही है। उर्दू मीडियम वाले जनरली क्वेश्चन करते हैं 9 से 12 पर वैकेंसीज उर्दू मीडियम की आती है क्या, तो नहीं, 9 से 12 पर वैकेंसीज है ही नहीं पिछले 20 सालों से। 2017 में जब हुई थी तो वो उसमें भी साइंस की जो वैकेंसी आई थी वो 2 से 4 आई थी, उससे ज्यादा नहीं आई थी। 6 से 8 पर साइंस की, इंग्लिश की, सोशल साइंस की और भाषा की आती है आपकी।
उर्दू, इंग्लिश और Hindi medium वालों की। बाकी मराठी मीडियम वालों की सबसे ज्यादा उसमें जो परसेंटेज होता है एडवर्टाइजमेंट में, अगर 20-25 हजार की वैकेंसी आती है तो 80% ऐसा समझ लो कि उसमें से मराठी मीडियम की रहती है, बाकी 20% में ऑल डिवाइडेशन होता है। लेकिन सबसे टफ अगर कहीं कॉम्पिटिशन होता है वो सिर्फ और सिर्फ मराठी मीडियम पर होता है। तो इस वीडियो का मेरा मकसद था कि उनके जो दिमाग में जो क्वेश्चन है, उनके, अ, जो, अ, बार-बार वो सवाल आते हैं, पैदा होते हैं कि, अ, उम, उसको बोलेंगे हम कि भाई हमारी वैकेंसीज आती है क्या, तो बिल्कुल आती है, ऐसी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। और आपके अंदर कंपटीशन कम ही होता है, जहां तक मेरा कयास है उर्दू, मराठी, उर्दू, हिंदी और English medium में, और बंगाली मीडियम में तो, अ, एकदम कम से कम वैकेंसीज आती है, यानी कि ऐसा हर जिले में तो आती नहीं है। जो जिले बंगाली मीडियम के, अ, जो महाराष्ट्र के जिले, अ, वहां से जो, अ, तेलुगु मीडियम भी आती है, जो तेलंगाना से अटैच है, जैसा कि गढ़चिरौली है, यहाँ पर आती है। इसके अलावा मैं बात करूं, अ, गढ़चिरौली के अलावा गोंदिया है, इसके पट्टे में जो है तेलंगाना की स्कूलें जो है, अ, और इसको बोलेंगे कन्नड़ मीडियम की भी वैकेंसीज आती है जो कर-, कर्नाटका से अटैच है हमारे जिले, बहुत कम आती है, एकदम ना के बराबर आती है आपके मीडियम की, ठीक है। तो ये चीज थी। तो किसी भी मीडियम वाले के लिए मेरा ये वीडियो है कि वैकेंसीज जो है ये गवर्नमेंट हर किसी के लिए लाती है। अगर आप D Ed B Ed holder है, आपके पास टीईटी सीटीटीज है, आप अच्छे जो है क्वालिफाइड है और आप टेट दे चुके हैं और पूरा पूरा आप उसके लिए एलिजिबल है, तो आपके साथ नाइंसाफी नहीं होंगी। सिर्फ ये होगा कि वैकेंसीज का डिवाइडेशन जो होगा वो आपके बिंदु नामावली क्लियर होने के बाद ही होगा, ठीक है। लेकिन वैकेंसी सबकी आएंगी। रही बात उर्दू मीडियम की, तो हमेशा ही मैं बोलता हूँ, मराठी मीडियम का भी मैं अक्सर बोलते रहता हूँ। तो जो कोई भी उर्दू मीडियम वाले, मराठी मीडियम वाले निवेदन दे रहे हैं, मालूमात निकाल रहे हैं, उनसे भी, ए, जो है उनको मैं ये बात बताता चलूं कि आप बिंदु नामावली क्लियर होंगी और पूरी रिपोर्ट एक आएंगी बोले सोल, उससे हमको पता चलेगा कि जाहिरात की उम्मीद हम क्या लगा सकते। एक ओवरऑल जाहिरात जिसमें 20-25 हजार या 30 हजार की उम्मीद हम लगा बैठे हैं, एक्चुअल जाहिरात जब पवित्र पोर्टल पर आएंगी तभी हमको जो है वो आंकड़ा पता चलेगा। अदरवाइज आज के वीडियो के जरिए मैंने जो बताने की कोशिश किया कि आपको वो समझ में आया, अच्छा लगा, और अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में अच्छी इंफॉर्मेशन के साथ, अच्छी मालूमात के साथ, और आपके जैसे जो भी कमेंट आते हैं उस पर सोच विचार करके जो मैं वीडियो बनाता हूँ वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। मिलेंगे अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।